नमस्कार साथियों, मैं देवेंद्र यादव एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में। आज का टॉपिक है यादव वंश की उत्पत्ति। यादव वंश की उत्पत्ति आज हम आपको शुरू से महाराज यदु तक विस्तार से वर्णन करेंगे, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले बात आती है कि परमपिता नारायण ने सृष्टि उत्पत्ति के उद्देश्य से ब्रह्मा जी को उत्पन्न किया था और ब्रह्मा से अत्रि का प्रादुर्भाव हुआ था। अत्रि से चंद्रमा हुए थे और चंद्रमा से बुध, बुध से पुरुरवा, पुरुरवा से आयु, आयु से नहुष, नहुष से अयाति, अयाति से यदु उत्पन्न हुए और यदु से यादव वंश चला, यदुवंश चला। इसकी कई पीढ़ियों के बाद इसमें यदुकुल शिरोमणि भगवान श्री कृष्ण मानव रूप में अवतरित हुए थे। अब इसके बाद हम ब्रह्मा जी के पुत्र महर्षि अत्रि के बारे में संक्षिप्त से आपको वर्णन करते हैं। महर्षि अत्रि हरिवंश पुराण के अनुसार सृष्टि रचना के उद्देश्य से महातेजस्वी परम ब्रह्मा से 7 मानस पुत्र उत्पन्न किए, जिनके नाम मारीच, अत्रि, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, वशिष्ठ और कौशिक हुए। श्रीमद् भागवत सुधा सागर में या सुख सागर में ब्रह्मा के 10 पुत्रों का वर्णन किया गया है। उनके नाम मारीच, अत्रि, अंगिरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, भृगु, वशिष्ठ, दक्ष और नारद है। इन महर्षियों के विभिन्न बड़े बड़े दिव्य वंश हैं। महर्षि अत्रि एक वैदिक सूक्त दृष्टा ऋषि थे। पुराणों के अनुसार इनका जन्म ब्रह्मा जी के नेत्र या मस्तक से हुआ था। सप्तऋषियों में महर्षि अत्रि की भी गणना की जाती है। वे स्वतः मानवंतर में अत्रि एक प्रजापति थे। इनकी पत्नी कर्दम प्रजापति और देवहूति की पुत्री थी और उनका नाम अनुसुईया था। महर्षि अत्रि अपने नाम के अनुसार त्रिगुणातीत परम भक्त थे। वैसे ही अनुसुईया भी भक्तिमती थी। वे चित्रकूट के तपोवन में रहा करते थे। इस दंपत्ति को जब ब्रह्मा जी ने कहा कि सृष्टि वर्धन करो, तो इन्होंने सृष्टि वर्धन करने से पहले तपस्या करने का निश्चय किया है और घोर तपस्या की। श्रद्धा पूर्वक दीर्घकाल तक निरंतर साधना और प्रेम से आकृष्ट होकर ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों ही देवता प्रत्यक्ष उपस्थित हुए और वरदान मांगने को कहा। ब्रह्मा जी की आज्ञा सृष्टि वर्धन की थी और वे सामने खड़े थे। तब इन्होंने कोई और वरदान न मांगकर उन्होंने तीनों को पुत्र रूप में मांगा। त्रिदेवों ने इनकी प्रार्थना स्वीकार करते हुए एवमस्तु कह दिया और समय आने पर पुत्र के रूप में ब्रह्मा विष्णु महेश अवतरित हुए। विष्णु के रूप में दत्तात्रेय, ब्रह्मा के अंश से चंद्रमा और भगवान शंकर के अंश से दुर्वासा ऋषि का जन्म हुआ। ब्रह्मा से अत्रि का प्रादुर्भाव हुआ। अत्रि से अत्रि दंपति से चंद्रमा नामक पुत्र का जन्म हुआ और चंद्रमा से चंद्रवंश चला। चंद्रवंश में आगे चलकर यदु का जन्म हुआ। इसी से यादव वंश की उत्पत्ति हुई। अब हम अत्रि और अंसुइया के पुत्र चंद्रमा के बारे में विस्तार से वर्णन करते हैं। चंद्रमा के पिता महर्षि अत्रि का संक्षिप्त वर्णन हमने आपको पिछले यानी कि पीछे बता दिया है। अब हम चंद्रमा के बारे में विस्तार। अत्रि का पुत्र चंद्रमा था, जिसे प्रजापति ने औषधियों का स्वामी बनाया था। चंद्रमा ने अपने राज्य की महिमा बढ़ाने के लिए राजसूय यज्ञ किया और मदोन्मत्त होकर देवताओं के गुरु बृहस्पति की सुंदर पत्नी तारा का हरण कर लिया। देवर्षि बृहस्पति तथा देवताओं के राजा इंद्र ने चंद्रमा को समझाते हुए कहा कि तारा को लौटा दो। ब्रह्मा जी आदि देवताओं ने भी उनका बहुत समझाया, परंतु चंद्रमा ने तारा को नहीं लौटाया। इस पर देवराज इंद्र सेना लेकर चंद्रमा से लड़ने को आमादा हुए। देवताओं के गुरु शुक्राचार्य जी थे। वे देव गुरु बृहस्पति से द्वेष मानते थे, जिस कारण उस समय वे सेना सहित चंद्रमा की सहायता के लिए आगे आए। शुक्राचार्य की सेना में जंभ, कुंभ आदि जैसे दैत्य थे। इस तरह तारा के लिए देवताओं और असुरों के बीच घोर संग्राम छिड़ गया। देवासुर संग्राम में क्षुब्ध होकर संसार के समस्त प्राणी ब्रह्मा जी के शरण में चले गए। तब भगवान ब्रह्मा जी के बीच बचाव करते हुए रुद्रदेव दानव में समझौता करा तथा तारा को पुनः देव ऋषि बृहस्पति को दिलवाया। उस समय तारा गर्भवती थी। उस अवस्था में देखकर बृहस्पति जी बोले कि मेरे क्षेत्र में दूसरे का गर्भ सर्वथा अनुचित है, इसे दूर करो। बृहस्पति के ऐसा कहने पर तारा ने गर्भ को झाड़ियों में त्याग दिया। जिस गर्भ को तारा ने झाड़ियों में त्यागा वह अत्यंत सुंदर तेजधारी बालक था, जिसके समक्ष समस्त देवताओं का तेज भी फीका था। उस सुंदर एवं तेजधारी बालक को देखकर चंद्रमा और बृहस्पति दोनों ने अपना पुत्र बनाना चाहा। उनकी इस उत्सुकता को देखकर देवताओं को संदेह हुआ और वे तारा से पूछने लगे कि सत्य बताओ देवी, यह किसका पुत्र है? परंतु लज्जावश तारा कुछ नहीं बोल सकी और देवताओं को बार बार पूछने पर भी उन्होंने कुछ नहीं बताया। इस पर वह बालक कुपित होकर कहने लगा, शीघ्र सच्चाई बता दो, नहीं मैं तुम्हें अति भयंकर श्राप दे दूंगा। तब ब्रह्मा जी ने उस बालक को श्राप देने से मना किया और स्वयं तारा से पूछने लगे, तारा बोलो, यह पुत्र किसका है?
तब तारा बोली कि यह बालक चंद्रमा का है। यह सुनकर चंद्रमा अत्यंत प्रसन्न हुए और उस बालक को गले लगाते हुए बोले, अति उत्तम, बहुत ठीक बेटा, तुम बहुत बुद्धिमान हो, इसलिए मैं तुम्हें तुम्हारा नाम बुध रखता हूँ। इस प्रकार चंद्रमा ने अपने पुत्र का नाम बुध रख दिया। अब बताते हैं कि बुध चंद्रवंशी थे और बुध के पुत्र हुए पुरुरवा, पुरुरवा से आयु हुए, आयु से नहुष और नहुष से अयाति, अयाति से उत्पन्न हुए यदु, और यदु से ही उत्पन्न हुआ यदु या यादव वंश चला। यदु की कई पीढ़ियों के बाद यादव कुल में माता देवकी की कोख से भगवान श्री कृष्ण ने मानव रूप में अवतार लिया। साथियों, इसके बाद का वीडियो जो है हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे, जो चर्चा है। इसके बाद हम बुध और बुध से पुरुरवा, पुरुरवा से आयु, नहुष, अयाति, यदु सबकी कथा विस्तार से एक एक करके अगले वीडियो में बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर कोई गलती हुई हो हमें तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर जानकारी लगे कि अच्छी है तो वीडियो को थोड़ा शेयर करें और अपने यादव बंधु और हर समाज के बंधु तक वीडियो पहुंचाने की कोशिश करें।